हे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ हिंदी चैप्टर Shirish ke phool। आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि आपने हमारा चैनल अब तक Subscribe नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Shirish ke phool। जैसे कि लेखक इसमें जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी, वो Shirish ke phool को अवधूती यानी संन्यासी मानते हैं। जैसे अवधूत यानी संन्यासी वो लोग होते हैं जो एक ही सिद्धांत पर चलते हैं, जैसे कि सुख दुख समे कृत्वा लाभा लाभो जया जयो। इसी सिद्धांत पर वे अवधूत लोग चलते हैं और उन्हें किसी प्रकार की लाभ हानि, लालच, घमंड, ईर्ष्या, द्वेष किसी प्रकार की कोई भावना नहीं होती। वे अपनी हाल में स्वस्थ, मस्त और तंदुरुस्त रहते हैं और बिना किसी की फिक्र किए हुए आगे बढ़ते हैं। चाहे उनके राह में कितनी भी परिस्थितियाँ आए, कितनी भी मुसीबतें आए, उन्हें किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती। वे अपनी उस परिस्थितियों में भी सरसता बनाए रखते हैं, यानी हिम्मत और हौसले बनाए रखते हैं और इसी के माध्यम से ही वे आगे बढ़ते हैं। उन्हें इस दुनिया से कुछ लेना देना नहीं होता कि दुनिया उन पर क्या कहेगी, क्या बोलेगी। वे बिना किसी की फिक्र किए हुए आगे बढ़ते हैं। यही बात Shirish ke phool पर भी लागू होती है। जैसे कि Shirish का वृक्ष भी आसपास प्रचंड गर्मी, भीषण तपन और लू के बीच में भी रहते हुए अपनी सरसता नहीं खोता। भीषण गर्मी में भी उसका शरीर पुष्पों से लदा हुआ रहता है, यानी पुष्पों से बना हुआ रहता है। इसलिए लेखक ने Shirish को भी अवधूत कहा है, क्योंकि उसको देखकर ऐसा लगता है कि उसने काल को जीत लिया है, यानी उसने जीत हासिल कर ली है और विपरीत परिस्थितियों को भी पराजित कर दिया है, यानी विभिन्न मुश्किलों से भी वो आगे बढ़ गया है, उनको भी हरा दिया उनके मार्ग में जो मुसीबतें आ रही थी। और Shirish का वृक्ष अपनी सरसता को बनाए रखने के लिए कोमल होने हुए पर भी फलों से कठोरता का आवरण ओढ़ लेता है। उसके फल विशेष रूप से कठोर होते हैं, होते हुए भी सरस होते हैं, यानी वे बाहर से तो कठोर होते हैं लेकिन अंदर से सरस एवं नरम या बढ़िया भी होते हैं। लेखक जो कि हजारी प्रसाद द्विवेदी है, वो इस Shirish ke phool से ही, इस माध्यम से ही कहना चाहते हैं कि जीवन में कितनी भी संघर्ष एवं कोलाहल, परेशानियां व मजबूरियां क्यों ना हो, हमें अपने जीवन में भी सरसता व उत्साह बनाए रखना चाहिए। जिस प्रकार Shirish का फूल प्रचंड गर्मी, भीषण तपन को सहन करने के बाद भी सरस फूल प्रदान करता है, उसी प्रकार हमें भी अपनी सरसता नहीं खोनी चाहिए। उसी प्रकार मनुष्य को भी समाज में फैली लूटपाट, भ्रष्टाचार, मारपीट के बीच में भी निराश नहीं होना चाहिए और इन विपरीत परिस्थितियों में भी अपने अटूट होने का प्रमाण देना चाहिए।
लेखक ने जैसे Shirish ke phool को अवधूत कहा है, उसी प्रकार अवधूत भी आत्मबल के प्रतीक होते हैं। उन्हें अपने देह के प्रति यानी अपने शरीर के प्रति कोई लालसा नहीं होती, किसी प्रकार की कोई घमंड नहीं होता, क्योंकि उन्होंने ये जीवन त्याग कर दिया है, इसलिए उसने किसी प्रकार का कोई घमंड नहीं है। वे केवल अपने मन और आत्मा की साधना करते हैं और उसी में ही हमेशा लीन रहते हैं। किंतु दुर्भाग्यवश यानी कलयुग या वर्तमान समय में सभी लोग अवधूत यानी सब आ, पैसे को प्राप्त करने में हुए में लगे हुए हैं, क्योंकि उनके मन में प्रति लालच का भाव आ गया है और वे पैसों के पाने में ही आगे लगे हुए हैं। बड़े बड़े साधु संन्यासी भी पैसों को ही पाने में लगे हुए हैं, उनके प्रति अवधूत का कोई भाव उनमें दिखाई नहीं देता है। जैसे उन्होंने संन्यासी का तो मुकुटा पहना हुआ है, जैसे उन्होंने ये देश ये देह त्याग कर दिया, पर उनमें ऐसी कोई भावना नहीं है। उनका यही मकसद है कि इस भाव से प्रति और पैसा कमाया जा सके। लेखक के कहने का मूल भाव यही है कि हमें लाभ हानि, सुख दुख की परवाह नहीं करनी चाहिए और इन विपरीत परिस्थितियों में भी अपनी सरसता नहीं खोनी चाहिए। जो सुख दुख लाभ हानि की परवाह नहीं करता वह सच्चा आदमी है और वही सच्चा कवि भी बन जाता है। जैसे लेखक खुद को कहता है कि मैं एक सच्चा कवि हूँ क्योंकि मुझे किसी प्रकार की लाभ हानि सुख दुख की परवाह नहीं है और मैं विपरीत परिस्थितियों में भी अपनी सरसता नहीं खोता। जैसे कि Shirish ke phool भीषण गर्मी तपन में भी अपनी सरसता नहीं खोता, उसी प्रकार मैं भी अपनी सरसता नहीं खोता। ये थी इसकी शॉर्ट समरी दोस्तों। अब आ जाते इसके प्रश्न उत्तर पर। जैसे कि फर्स्ट, लेखक ने Shirish को कामजाई अवधूत यानी संन्यासी की तरह क्यों माना है? सुख दुख समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो, ये एक तरह का सिद्धांत है और इसी सिद्धांत पर चलने वाले अवधूत सुख दुख में समान रूप से फलते फूलते हैं। अर्थात अनेक कष्टों और कठिनाइयों को सहते हुए भी वे अपनी जीव अपनी जीवनी शक्ति बनाए रखते हैं। Shirish का वृक्ष भी आसपास प्रचंड गर्मी, भीषण तपन और लू के बीच में भी रहते हुए अपनी सरसता नहीं खोता, यानी अपनी हिम्मत नहीं खोता। भीषण गर्मी में भी उसके शरीर पुष्पों से लदा हुआ रहता है। इसलिए लेखक ने Shirish को अवधूत कहा है, क्योंकि उसको देख के ऐसा लगता है कि उसने काल को जीत लिया है और विपरीत परिस्थितियों में भी पर, उसे पराजित नहीं कर सकी, यानी उसे हरा नहीं सकी। ये तो फर्स्ट। अब आ जाते हैं सेकंड पर। जैसे कि हृदय की कोमलता को बचाने के लिए व्यवहार की कठोरता को कभी-कभी जरूरी हो जाती है। प्रस्तुत पाठ के आधार पर स्पष्ट करें। हृदय की कोमलता को बनाए रखने के लिए प्रायः कठोर व्यवहार आवश्यक है। Shirish का वृक्ष भी अपनी सरसता को बनाए रखने के लिए कोमल होने पर भी फलों से लदा कठोर फलों के रूप में कठोरता आवरण ओढ़ लेता है। उसके फल यानी वे कोमल होते हैं, उसके फल फल कठोर होते हैं और फूल कोमल होते हैं, लेकिन वे अंदर से सरस होते हैं और अच्छे होते हैं। उसका फल विशेष रूप से कठोर होते हुए भी सरस होता है। इसलिए यह सत्य ही कहा गया है कि कठोरता के आवरण में वे नीचे सरसता विद्यमान है।
यानी वे बाहर से तो कठोर दिखते हैं, लेकिन अंदर से वे सरस है। ये सेकंड अब आ जाता है थर्ड पर। जैसे कि द्विवेदी जी ने Shirish के माध्यम से कोलाहल व संघर्ष की भरी जीवनी स्थितियों में अविचल रहकर जिजीविषु बने रहने की सीख दी है, स्पष्ट करें। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने Shirish के वृक्ष के माध्यम से यह स्पष्ट किया है कि जीवन में कितनी भी संघर्ष एवं कोलाहल, परिस्थितियाँ, मजबूरियाँ क्यों न हो, मनुष्य को इन विपरीत परिस्थितियों में भी अपने जीवन की सरसता व उत्साह को बनाए रखना चाहिए। जिस प्रकार Shirish का फूल प्रचंड गर्मी के बावजूद सरस फल देता है, उसी प्रकार मनुष्य को भी समाज में फैली लूटपाट, भ्रष्टाचार, मारकाट के बीच में भी निराश नहीं होना चाहिए, भयभीत नहीं होना चाहिए और विपरीत परिस्थितियों में भी, विपरीत स्थितियों में भी शांत रहकर अपने अटूट रहने का प्रमाण देना चाहिए। यानी मैं अभी भी मजबूत हूँ और इन परिस्थितियों को सहन कर सकता हूँ। ये था थर्ड दोस्तों, अब आ जाते हैं फोर्थ पर। जैसे कि हाय वह अवधूत कहाँ है, ऐसा कहकर लेखक ने आत्मबल पर देह बल के वर्चस्व की वर्तमान सभ्यता को संकट की ओर संकेत किया है। कैसे? अवधूत आत्मबल के प्रतीक होते हैं और वह अवधूत एक ही सिद्धांत पर चलते हैं, जैसे कि वो जो मैंने पहले बताया था। उनमें अपने देह के प्रति लालसा नहीं होती, यानी अपने शरीर के प्रति लालच नहीं लालच नहीं होता। वे केवल मन और आत्मा की साधना करते हैं और परंतु दुर्भाग्यवश में, यानी वर्तमान समय में सभी लोग देह बल, धन बल आदि को प्राप्त करने में लगे हुए, यानी वे पैसे कमाने के अनेक उपाय ढूंढ रहे हैं। बड़े बड़े साधु संन्यासी से लेकर अनेक विद्यमान ऐसे ही करते हैं और ऐसा ही करते हुए से प्रतीत होते हैं। ऐसे में लेखक का यह कहना उचित है कि भारत आत्मबल वाले संन्यासी नहीं रहे हैं। लेखक ने इस पाठ के माध्यम से यह संकेत दिया है कि इस संसार में व्याप्त लूटपाट, मारकाट, खून खराबे के बीच Shirish या गांधी जी जैसे अनाक्रस्त योगी न रहे तो संसार अग्नि की ज्वाला में भस्म हो जाएगा और इस संसार में मानवता पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगी। लेखक ने गांधी का उदाहरण इसलिए लिया है क्योंकि गांधी जी ने हमारे देश को बचाने के लिए बहुत योगदान दिया था और उन्होंने अंग्रेजों का डटकर सामना भी किया था और अंग्रेजी शासन को हटाने की कामना भी की थी और इसी कारण उनकी वजह से ही आज हमारा देश आज़ाद हुआ था। इसलिए लेखक ने गांधी जी का इसमें चयन किया है। फोर्थ था ये। आ जाते फिफ्थ पर। जैसे कि कवि साहित्यकार के लिए अनाक्रस्त योगी की स्थिर प्रतिज्ञा और विद्यमान प्रेमी की हृदय एक साथ आवश्यक है, ऐसा विचार प्रस्तुत कर लेखक ने साहित्य कर्म के लिए बहुत ऊंचा मानदंड निर्धारित किया है। विस्तारपूर्वक समझाइए। ये पूर्णतः सच है कि कवि की समाज कवि या साहित्य काल में बहुत ही ऊंचे आदर्शों की अपेक्षा करता है। जो कवि अनाक्रस्त योगी और स्थिर प्राप्त होते हैं वह प्रायः कठोर, नीरस और नीतिज्ञ होते हैं, उसमें सरसता नहीं होती। दूसरी ओर जिनके पास विदंड जैसी विदंड प्रेम का हृदय होता है, वह किसी भी प्रकार के नियम मानदंड नहीं मानता। इस प्रकार लेखक ने साहित्यकारों से दोनों ही विपरीत गुणों की अपेक्षा की है। यह व्रज में भी अधिक कठोर और कुसुम में भी कोमल होने जैसा है। तुलसी, सुर, वाल्मीकि, कालिदास जैसे महान कवि मर्यादाओं से बंधे हुए रहते हैं, भी अपनी वह सरस बने हुए थे। इस प्रकार जो साहित्यकार इन आदर्शों का पालन करते हैं, वे वास्तव में मानवता की श्रेणी में गिने जाते हैं। लेखक के कहने का मतलब ये है कि उस समय की महान कवि जैसे कि कालिदास, कुसुम, तुलसी, सुर, वाल्मीकि उस समय में भी सरस बने हुए रहते थे और आज उसी का प्रतीक है कि वे मानवता श्रेणी में सबसे उत्तम गिने जाते हैं। ये था फिफ्थ। अब आ जाते सिक्स पर। जैसे कि सर्वग्रासी काल की मार में से बचने हुए वही धीरे जानी हो सकता है, जिनसे अपने व्यवहार से जुड़ता छोड़कर नील बादल वाली स्थितियों में निरंतर अपनी गतिशीलता बनाए रखी है। पाठ के आधार पर स्पष्ट करें। यह सत्य है कि सर्वनाशी स्वर्गवासी काल का विकल्प रूप सर्वत्र समाया हुआ है। चारों ओर ही अग्नि और लू के साम्राज्य से फैला हुआ है। ऐसी परिस्थितियों में भी जो स्वयं को बादल नहीं पाते, वे सूख जाते हैं और नष्ट हो जाते हैं। इसे विपरीत जो प्रतिकूल परिस्थितियों में भी, यानी भीषण गर्मी, लू, जीवन में भी रस खोज लेते हैं, वे प्रसन्न होकर फलते फूलते हैं। लेखक के कहने का तात्पर्य यही है कि Shirish ke phool हो या गांधी जी, दोनों अपनी अपनी कठोर परिस्थितियों का सामना करते हुए भी उनमें खड़े रहे थे और उनका डटकर सामना किया था। अपनी कठोर परिस्थितियों के सामने वे नष्ट नहीं हुए थे, बल्कि अटल रहे थे, अटूट रहे थे और बल्कि विपरीत परिस्थितियों में भी रस लेकर सरस बने रहे थे। ये था दोस्तों सिक्स। अब आ जाते सेवन पर, जैसे कि आशय स्पष्ट करें। फर्स्ट, दुरंत प्राणधारा से लेकर जमे की मरे। मनुष्य या प्रकृति जो निरंतर संघर्षशील है और जिनमें जीने की इच्छा प्रबल है, उनमें और उन सब कुछ नष्ट करने वाली विनाशीलता में निरंतर संघर्ष चल रहा है। इसलिए चारों ओर व्याप्त काल शक्ति प्राण शक्ति को समाप्त करने के लिए कर्तव्य संकल्प है। परंतु दूसरी ओर जीवनीय शक्ति मृत्यु पर विजय प्राप्त कर अपने गतिशीलता को बनाए रखने के लिए जीवित हुई है। कहने का तात्पर्य यही है कि जो लोग मृत्यु के से बचने के लिए कुछ नहीं करते, वे छिपकर बैठ जाते हैं और वह सोचते हैं कि काल की ग्रस्त से बचे जाएंगे, यानी हम बच सकते हैं या नहीं बचे जाएंगे। पर ऐसे सोचने वाले व्यक्ति मूर्ख व अज्ञानी होते हैं, क्योंकि वह नहीं जानते कि निरंतर वे ही हिलते डुलते नहीं हैं जो परिस्थितिवश अपने को बदल नहीं रहे, आगे नहीं बढ़ते हैं, तो वे काल में बच नहीं पाएंगे और जो अपने अपने स्थान पर जमे हुए हैं अंततः उनका अंत होना निश्चित। यानी कहने का मतलब यही है लेखक का, जो लोग छिपकर बैठ जाते हैं वे डरपोक होते हैं, यानी अज्ञानी मूर्ख होते हैं। अगर मनुष्य अपने आप को डोलेगा नहीं, हिलेगा डुलेगा नहीं, आगे बढ़ेगा नहीं तो और परिस्थितियों का सामना करेगा नहीं तो वो कैसे बच पाएगा। यानी लेखक के कहने का मतलब यही है कि हमें निरंतर हिलते डुलते रहना नहीं, हिलते डुलते रहे और परिस्थितिवश परिस्थितियों को अपने अनुसार डालें और परिस्थितियों का सामना करके उनमें सरस रहे तो ही आप बच पाएंगे, वरना नहीं। ये था सेकंड फर्स्ट सॉरी आवाज ख पर जो कवि फक्कड़ बनो, जो कवि से लेकर फक्कड़ बनो। इस पंक्ति से लेखक का आशय यही है कि जो कवि अपने कवि कर्म को में लाभ हानि यश अपयश सुख दुख की परवाह नहीं करता, वही सच्चा कवि होता है। जैसे कि लेखक स्वयं को खुद अच्छा मानता है, जैसे हजारी प्रसाद द्विवेदी खुद को अच्छा मानते हैं। वही अनाक्रस्त योगी इसके विपरीत जो कवि कविता में आसक्त हो जाता है, अर्थात कविता के प्रभाव परिणाम लाभ हानि में पड़ जाता है, वह बेपरवाह फक्कड़ नहीं हो पाता है और वह अपने एक एक कर्म में हिसाब करने लगता है। ऐसा कवि श्रेष्ठ कभी नहीं माना जाता। लेखक का मानना है कि यदि सच्चा कवि बनना है तो आसक्रस्त भाव को छोड़कर फक्कड़ और मस्त रहना होगा, यानी बिना किसी लाभ हानि सुख दुख अपयश मार काट भ्रष्टाचार से दूर रहना पड़ेगा हमें, तभी वह सच्चा कवि बन सकता है। ये तो ख अब आ जाते घ पर। फूल से लेके इशारा है तक। लेखक के कहने का आशय यही है कि कोई भी फल हो या पेड़ स्वयं में अंतिम लक्ष्य नहीं होना चाहिए, यानी हमें एक लक्ष्य को कंप्लीट करने के बाद, एक लक्ष्य को तय करने के बाद दूसरा लक्ष्य में लग जाना चाहिए। वास्तव में वह फल या पेड़ यह बताता है कि उनमें आगे उगने वाला यह बनाने वाला कोई अन्य है। लेखक यह स्पष्ट करना चाहते हैं कि हमें यह हमें यह सृष्टि के निर्माता को जानने, पहचानने और प्राप्त करने की आवश्यकता है। ये था दोस्तों ग, ये थे तो इसके क्वेश्चन आंसर एंड शॉर्ट समरी। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों, और प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करना मत भूलें। जिन्होंने हमारे चैनल Subscribe कर लिया है उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching my video. Bye.